नमस्कार दोस्तों, मैं सुजय कुमार और आपके अपने चैनल SUJAYFANTASY में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं dream11 women super smash T20 match के बारे में और यहाँ से AUCKLAND HEARTS WOMEN और OTAGO SPARKS WOMEN के जो बीच में मैच खेला जाना है उसके बारे में पूरे डिटेल के साथ बात करेंगे। और इसमें आपके लिए एक छोटा सा गिव अवे भी है हंड्रेड रुपीज़ का, तो वो भी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। वीडियो को ध्यान से देखोगे, इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है और मैच भी ठीक ठाक आपके लिए जाने वाला है। तो वीडियो देखोगे तो ही आपको समझ में आने वाला है कि क्यों ये मैच बढ़िया जाने वाला है। ठीक है, बिग बैश लीग वगैरह है तो ये हम लोग फॉलो करके चलते हैं। ठीक है, ये हम लोग, अ, इसका टीम वगैरह आपको प्रोवाइड कराते हैं। प्लस मेन सुपर स्मैश है दोस्तों, तो ये भी हम लोग फॉलो करके चलेंगे। उसके बाद बड़ौदा टी ट्वेंटी चैलेंज है, ये भी हम लोग थोड़ा देखते हैं और इसका हर लीग का वीडियो भी वगैरह आपको देते हैं, रेगुलर फॉलो करते हैं। उसके बाद इसका, इसका भी कुछ देर में आपको वीडियो मिल जाएगा दोनों मैचेस का, तो ये भी हम लोग फॉलो करेंगे। कल तक का मैं शेड्यूल बता देता हूँ, शारजा वगैरह हम लोग फॉलो कर रहे हैं। अब तो हम लोग आईसीसी अंडर नाइनटीन के जो मैचेस रह रहे हैं ना दोस्तों, वो भी हम लोग फॉलो करके चल रहे हैं। कल, अ, तीन तीन अंडर नाइनटीन के मैचेज हैं, तो तीनों में से दो मैचेज मैं कवर करने का प्रयास बिल्कुल करूंगा दोस्तों। उस हिसाब से मैं ट्राई करने का चलूँगा, because देखो कल चार मैचेज हैं यार अंडर नाइनटीन के, तो थोड़े से फोकस करके आपको चलने हैं कि कौन कौन से प्लेयर्स आए। तो देखो पंद्रह मिनट पहले लाइनअप आ जाएगा, उस बेसिस पे मैं बता दूंगा कि किस प्लेयर को कब और कैसे ट्राई करके चलना है। शारजा वगैरह हम लोग कल फॉलो करके चलने वाले हैं। तो फर्स्टली इस मैच के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे कि आपको इस मैच में कितना इन्वेस्टमेंट करना है, सारा कुछ हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और उसके बाद dream11 पे टीम क्रिएट आकर के करेंगे। फर्स्टली हम लोग चलेंगे ये दोनों टीमों के हर प्लेयर का स्टैट देखेंगे और उसके बाद आकर के dream11 का टीम क्रिएट करेंगे। तो चलो जल्दी से अब हम लोग चलते हैं इनके दोनों टीमों के प्लेयर का स्टैट्स देखने। तो दोस्तों यहाँ से अब हम लोग आ गए हैं। फर्स्टली मैं बता दूं आपको कि इस वीडियो में स्टार्ट करने से पहले मैं क्या-क्या डिस्कस करने वाला हूं आपके साथ। फर्स्टली मैं टीम न्यूज़ दूंगा, जो कि दोनों टीमों का स्क्वाड डिक्लेयर हो चुका है। कंफर्म मैं बता दूंगा कि ये प्लेयर आपको खेलते हुए दिख जाएंगे। प्लस प्लेइंग इलेवन में बताने वाला हूं कि इलेवन प्लेयर का स्क्वाड विथ बैटिंग ऑर्डर के साथ, प्लस टीम कंपेरिजन, दोनों टीमों में स्ट्रॉन्ग टीम कौन सी है, वीक टीम कौन सी है, वो डिस्कस करेंगे। Best performing bowler and batsman, best captain vice captain और लास्ट में डिस्कस करेंगे हम लोग dream11 की टीम। अपकमिंग वीडियो हमारी कौन कौन सी आ रही है, जो कि मैंने आपको telegram dream11 पे मैंने आपको भी आपको बता ही चुका हूँ कि कौन से मेरी नेक्स्ट वीडियो आने वाली है। उसके बाद मैं बता दूँ ना दोस्तों कि telegram से आपको जुड़ना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, because अगर अभी तक आप telegram से नहीं जुड़े हो तो काफ़ी सारे आप बंदे से पीछे हो। तो जल्दी से जाकर के जुड़ जाओ, कुछ करना नहीं आपको। इस वीडियो के ठीक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको telegram का लिंक मिल जाएगा और जल्दी से जाकर के आपको ज्वाइन हो जाना है। अब यहाँ से अगर हम बात करेंगे ना दोस्तों, तो जो कि ओटागो स्पार्क्स वुमेन की टीम है उसके बारे में डिटेल से बात करेंगे। अगर देखोगे तो इनका तरफ से सबसे जो, अ, कैप्टन रहने वाली हैं Suzie Bates, wicket keeper section से पॉली इंग्लिश और ये सारे प्लेयर आपको खेलते हुए नजर आ जाएंगे। नोटिस करके चलना, इनके अलावा कोई दूसरा प्लेयर आपको खेलता हुआ नहीं दि-, दिखने वाला है। अगर इनकी टीम के स्ट्रॉन्गेस्ट के बारे में अगर बात करेंगे तो देखो, अ, लास्ट के चार पाँच मैचेज यानी कि सात आठ मैचेज में बहुत अच्छे खासे विन करके आ रही है ये टीम और बहुत ही स्ट्रॉन्ग टीम है। तो थोड़ा फोकस करके चलना, दो मैच ही इन्होंने हार रखा है सिर्फ, तो स्ट्रॉन्ग टीम है तो इनके बारे में डिस्कस कर लेंगे। तो चलो, तो अब, अब हम लोग का आता है स्टैट्स वाला सेक्शन। यहाँ से देखोगे तो सूजी बेट्स आपको खेलती हुई दिख जाएंगी, हर मैच में आपको स्कोर करती हुई दिख जाएंगी। कैप्टन भी आप इनको ट्राई कर लेना, अच्छी खासी आपकी कैप्टनसी की अच्छी चॉइसेस रहेंगी।
ट्राई करके चल सकते हो। बट लास्ट वाले मैचेज में एक रन पे आउट हो गई थी, उससे कोई आपको लेना देना नहीं है, अच्छी खासी परफॉर्मेंस करते दिखेंगे। उसी तरह की कैटी इब्राहिम है, कैटी इब्राहिम भी आपको हर मैच में पॉइंट देती हुई दिख जाएंगी, because ये आपको बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से अच्छी खासी पॉइंट देती हुई दिख जाएंगे, तो आप इनको बिल्कुल ट्राई करके चल लेना। कैप्टन वाइस कैप्टन भी इनको रोटेट करके चलना है small league as well as grand league दोनों के लिए। बेला जेम्स कुछ खास नहीं है, ग्रैंड लीग रोटेट करना। पॉली इंग्लिश भी कुछ खास प्लेयर मुझे लगती नहीं है, अगर अगर आप इनको ट्राई करना चाहते हो, एवरेज रिकॉर्ड है इनका, रिसेंट परफॉर्मेंस मैंने यहाँ पर लिख रखा है सात आठ मैचेज का, इकतीस अठारह नौ तेईस एक पंद्रह नौ, तो आप उस हिसाब से सोच के चल लेना कि ट्राई करना है या नहीं करना है। कैटलिन ब्लैकली के बारे में बात करेंगे तो इनका भी देख लो, बीस सोलह सात पाँच नौ एक विकेट तीन रन, अच्छे खासा परफॉर्मेंस देती हुई दिख जाएंगी। अगर ट्राई करना चाहते हो तो बिल्कुल करके चल सकते हो, बट ज़्यादा हाईली रिकमेंडेशन मैं दूंगा नहीं दोस्तों कि आप इनको ट्राई करना। कैटी मार्टिन के बारे में अगर हम डिस्कस करेंगे तो यहाँ से देखो टी ट्वेंटी में हम लोग सिर्फ बात करके चलेंगे, ऊपर ओ का मैंने स्टैट्स लिख रखा है जो कि मेरे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। अभी हम लोग टी ट्वेंटी का ये मैच है तो टी ट्वेंटी पे फोकस करके चलेंगे। हर मैच में कोई बंदी स्कोर करती हुई दिखेगी, उन्नीस उनतीस अड़तीस चालीस चालीस, तो इनको अपने टीम में बिल्कुल लेकर के चलना है। हंड्रेड परसेंट अपनी हम लोग टीम में लेकर के चलने वाले हैं। कैटलिन ब्लैकली मुझे कुछ खास लगी नहीं है। हेली जेंसन का देखेंगे तो आपको ये खेलती हुई दिखने वाली है इस मैच में, और अगर खेलती हैं तो आपके लिए अच्छी खासी पिक रहेंगी। कैप्टन वाइस कैप्टन की ग्रैंड लीग में अच्छी खासी चॉइसेस रहने वाली हैं, तो इन पर थोड़ा फोकस करके चलना। ओलिवा गेन खेलेंगे भी तो ग्रैंड लीग में रोटेट करना दोस्तों। सैफरन विल्सन खेलने वाली है नहीं, ईमा ब्लैक जो कि इस टीम से आपको विकेट लेस कभी गई ही नहीं है दोस्तों, हर मैच में आपको कभी ना कभी आपको विकेट चटकाती हुई बिल्कुल दिखने वाली है और कंफर्म कंफर्म आपको चार ओवर की बॉलिंग करती हुई दिख जाएंगी, तो आप इनको बिल्कुल ट्राई करके चल लेना। मरीना लैम्पलॉ खेलेंगे भी तो ग्रैंड लीग में रोटेट करना। एडन कार्सन के बारे में बात करेंगे तो ये भी इनकी तरफ से अच्छे खासी प्लेयर आपको साबित हो सकती हैं और अच्छी खासी स्टैट्स रखती हैं और आपको अच्छी खासी परफॉर्मेंस करते हुए दिख जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ से देखोगे तो आपको हर मैच में चार ओवर की कंप्लीट बॉलिंग डालते हुए दिख जाएगी, तीन तीन विकेट एक एक विकेट आपको चटकाती हुई भी दिख जाएगी, तो थोड़ा सा फोकस करके चलना। सोफी ओल्डर के बारे में अगर मैं यहाँ से बात करूँ ना दोस्तों तो देख लो टी ट्वेंटी में इनका स्टैट्स ये रहने वाला है, हर मैच में आपको एक आध विकेट तो लेती हुई तो दिख जाएगी। अगर ट्राई करना चाहते हो तो ले सकते हो। देखो अगर इनकी टीम फर्स्ट बॉलिंग करती है तो ही आप सोफी ओल्डरसो को ट्राई करना, वैसे मैं अब ज़्यादा आपको इनके बारे में बोलूँगा नहीं। मॉली लोए स्क्वाड में नहीं है तो आपको खेलती हुई नहीं दिखने वाली हैं। तो चलते हैं दोस्तों, इनके टीम के सारे प्लेयर के मैंने आपको डिटेल से समझाने का प्रयास किया है। नेक्स्ट जो टीम रहने वाली है वो AUCKLAND HEARTS WOMEN की टीम रहने वाली है, इनके बारे में डिटेल से हम लोग बात करेंगे। उससे पहले मैं बता दूँ ना दोस्तों कि अगर आप अभी तक वीडियो अच्छी लग रही है, आपको बिल्कुल अच्छी लग रही होगी, तो अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से एक लाइक कर दो। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाकर ऑल करके आपको जुड़ जाना है हमारे YouTube channel से। telegram से तो आपको जुड़ने के लिए इस वीडियो के ठीक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको telegram का लिंक मिल जाएगा और जल्दी से जाकर के आपको जुड़ जाना है। इस टीम का अगर हम बात करेंगे ना दोस्तों तो लॉरेन डॉन आपको दिख जाएंगी कैप्टन इस टीम से, और ये सारे प्लेयर आपको खेलते हुए दिख जाने वाले हैं। तो चलो अब हम लोग आगे वीडियो को बढ़ाते हैं। उससे पहले मैं बता दूं कि जो इस वीडियो में गिव अवे है आप लोगों के लिए, उसमें आपका हंड्रेड रुपीज़ है प्राइस। उसका आपको पार्टिसिपेट कैसे करना है, आपको सबसे ज़्यादा बताना है कि सबसे ज़्यादा पॉइंट इस मैच में कौन देने वाला है, उसका यहाँ पर आपको नाम लिख देना है उस बंदे का, ठीक है, उस बंदी का, और उसके कितना पॉइंट देने वाली है वो लिख देना है। दस पॉइंट का ही डिफर रहना चाहिए, दस पॉइंट का ही डिफर रहना चाहिए, तो थोड़ा सा फोकस करके आप चल लेना, ठीक है। और उसके बाद फिर आपको कमेंट सेक्शन में लिख देना है SUJAYFANTASY, जो कि हमारा YouTube channel का नाम भी है, telegram चैनल का नाम भी यही है। और उसके बाद अगर यहाँ से हम बात करेंगे ना दोस्तों तो कमेंट सेक्शन में आपको लिख देना है। देखो कमेंट सेक्शन में तो SUJAYFANTASY आपको लिखना है, वीडियो को लाइक कर ले रहना है और चैनल को सब्सक्राइब किए हुए रहना है, तो ही अगर आप विन करते हो तो पैसा आपको मिलेगा दोस्तों, ठीक है। तो चलो हम लोग जल्दी जल्दी बात कर लेते हैं इस टीम के प्लेयर के स्टैट्स के बारे में। अन्ना पेटरसन जो कि नहीं खेलने वाली, सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर है इनकी टीम से, इसी वजह से इनकी टीम बहुत ज़्यादा हार रही है। एल डाउन के बारे में बात करेंगे तो लास्ट वाले मैचेज में ओडीडी में 124 रन का पारी खेल दी थी। अगर बात करेंगे टी ट्वेंटी में तो कुछ खास करती हुई दिखेंगे नहीं है, बट लास्ट वाले मैच में छियासठ रन का पारी खेल रही थी, उससे पहले कुछ खास की नहीं थी दोस्तों। तो अगर आप ट्राई करना चाहते हो तो बिल्कुल करके चल सकते हो। बेला आर्मस्ट्रॉन्ग आपको कभी कभी पॉइंट दे सकती हैं, कभी कभी नहीं देंगी, तो बीस रन, जीरो रन, इकतीस, सोलह तो कर सकते हो ट्राई अगर आप करना चाहते हो तो, बट ज़्यादा हाई रिकमेंडेशन मैं दूंगा नहीं। कैटी पर्किंस ये आपको हर मैच में कभी कभी स्कोर करती हुई दिख जाएंगी, टी ट्वेंटी में भी कुछ खास नहीं है, एवरेज रिकॉर्ड है, तैंतीस रन, उनतीस रन और यहाँ पर उनतीस रन। पहले बैटिंग करेंगे तो ही आप इनको ट्राई करके चलना है अपने स्मॉल लीग की टीम में, बट ज़्यादा हाईली रिकमेंडेशन में देने वाला हूँ नहीं। हॉली हेडलस्टन आपकी टीम में कंफर्म होनी चाहिए, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से आपको कंफर्म करती हुई दिख जाएंगी। कैप्टन वाइस कैप्टन की आपके लिए अच्छी चॉइसेस रहने वाली हैं। अर्लिन कैली के बारे में बात करेंगे तो ये देखो, ये भी आपको विकेट लिस्ट कम ही जाती हुई दिखेंगी और इनको अगर आपको ट्राई करना चाहते हो तो बिल्कुल ट्राई करके चलना। और इस बॉलिंग में तो मैं बोलूँगा कि आपको ट्राई करना ही करना है। ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन पे आप इनको ट्राई करके चलना, हो सकता है तीन चार विकेट चटका लें और आपको अच्छी खासी विन करा दें ग्रैंड लीग। एसी गेज को ग्रैंड लीग में रोटेट करना है, कुछ खास पिक नहीं है। मॉली फैनफोल्ड भी उसी तरह की प्लेयर हैं, कुछ खास नहीं मुझे दिखने वाली हैं। फ्रेंच जोनस के बारे में बात करेंगे दोस्तों तो इनका देखो हर मैच का स्टैट्स ठीक ठाक है, आपको एक आध विकेट तो कंफर्म लेती हुई दिख जाएंगी, तो इनसे बिल्कुल भी कंप्रोमाइज़ करके नहीं चलना। आ, हो सकता है मैं अगर ये फर्स्ट बॉलिंग करेंगी तो मैं शायद लूँ अपने टीम में, अगर सेकंड बॉलिंग करेंगी तो फिर इनके थोड़े कम चांसेस हो जाएंगे विकेट लेने के, तो उस बेसिस पे मैं बोलूँगा कि अगर आप उस केस में अगर फर्स्ट बॉलिंग करती हैं तो ट्राई करना। जेसिका प्रसाद ग्रैंड लीग में, स्काई बॉयडन ग्रैंड लीग में, सच्ची सारी ग्रैंड लीग में, बाकी यहाँ नीचे से कोई खेलने वाला है नहीं दोस्तों। एक खेलेंगे एमी हकर, वो भी आपको ग्रैंड लीग में ही रोटेट करके चलना है, तो बाकी कोई खास प्लेयर है नहीं जिसे मैं बोलूँ कि आपको आ, मतलब रोटेट करके चलना है। तो मैंने आपको सारा कुछ हर प्लेयर का स्टैट समझाया है और समझ भी गए होंगे आप। तो चलो अब हम लोग जल्दी से चलते हैं dream11 पे और वहाँ हम लोग चल के dream11 का टीम क्रिएट करेंगे। तो दोस्तों अभी तक मैंने टीम क्रिएट नहीं किया है, तो आप ही के साथ साथ हम लोग टीम क्रिएट करते हुए चलेंगे स्मॉल लीग के लिए, ठीक है। तो चलो यहाँ से आपको जैसा कि मैंने बताया है कि ओटागो स्पार्क्स वुमेन की टीम बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है कंपेयर टू AUCKLAND HEARTS की वुमेन की टीम से, तो थोड़ा सा फोकस करके चलना, ऐसा टीम बनाएंगे कि ऑकलैंड OTAGO SPARKS WOMEN की टीम में ज़्यादा प्लेयर हम लोग ट्राई करके चलेंगे। यहाँ से देखो Katey Martin wicket keeper section से खेलती हुई दिख जाएंगी, पॉल इंग्लिश भी खेलती हुई दिख जाएंगी, बट आपके लिए बेस्ट चॉइस रहेंगी कैटी मार्टिन। आईसी गेज भी खेलेंगे, ग्रैंड लीग रोटेट करना। पॉल इंग्लिश आपके लिए बेस्ट चॉइस रहेंगे दोस्तों ग्रैंड लीग के लिए, उसके नीचे से कोई खेलने वाला है नहीं। उसके साथ हम लोग बैटिंग सेक्शन पे एल डाउन को मैं लेकर के चलूँगा, समंथा बेट को लेकर के चलूँगा। कैटलिन ब्लैकली हैं, कुछ खास मुझे रिकॉर्ड लगा नहीं है इनका, मैंने आपको स्टैट्स दिखाया है हर मैच का, तो मैं इनको अभी के लिए ट्राई नहीं करूँगा, ठीक है। आप यहाँ से कैटी पर्किंस है, आप इनको ट्राई करके चल सकते हो। थर्ड प्लेयर में मैं इन्हीं को लेकर के जाना चाहता हूँ। अगर आप किसी पब्लिक के साथ जाना चाहते हो तो आप कैटी पर्किंस के प्लेस पे सी ब्लैकली को ले सकते हो, बट अगर इनकी टीम फर्स्ट बैटिंग करती है तो ही मैं कैटलिन ब्लैकली को लूँगा, वैसे मैं लेकर के चलूँगा कैटी पर्किंस को। सच्ची सारी है, ग्रैंड लीग में रोटेट करना है, स्काई बॉयडन को भी ग्रैंड लीग में, बेला जेम्स को भी ग्रैंड लीग में।
ठीक है। यहाँ से बाकी और खेल खेलने वाला कोई है नहीं। ऑलराउंडर सेक्शन पे आएंगे तो Harley Huddleston, Katie Ibrahim, Eden Carson, Arlen Kelly, मैं चारों को लेकर के चाहूँगा। एडन कैली के प्लेस में मैं लेकर के चलूँगा हैलिस जेंसन को, ठीक है, because ये मेरी टीम में कंफर्म रहने वाली है और अच्छी खासी आपको बैटिंग प्लस बॉलिंग करती हुई दिख जाएंगी, तो इनसे आप कंप्रोमाइज़ करके बिल्कुल ही मत चलना दोस्तों। एडन कार्सन है, ये भी आपके ठीक ठाक करते हुए दिख जाएंगी। अगर आप चाहते हो कि एडन कार्सन के प्लेस पे अर्लन कैली को लेना तो बिल्कुल ले सकते हो, बट मैं अभी के लिए एडन कार्सन के साथ ही ज़्यादा जाना प्रेफर करूँगा। जेसिका प्रसाद ग्रैंड लीग में अच्छी पिक है, अन्ना पेटरसन को ग्रैंड लीग में, बाकी यहाँ से कोई खास पिक लगा नहीं है। बॉलिंग सेक्शन पर आएंगे तो ईमा ब्लैक, उसके बाद फ्रेंच जोनस। अब आपका क्रेडिट इशू आने लगेगा दोस्तों, अब आपके पास साढ़े सात ही क्रेडिट बचेगा, तो फिर आप कैसे टीम क्रिएट करके चलोगे। यहाँ से आपको करना पड़ेगा कि एल्डन कैली को लो। अब आठ क्रेडिट में आपको कोई यहाँ से प्लेयर जो मिलेगा वो एमी हकर मिल जाएंगी, जिसे आप ट्राई करके चल सकते हो। बट आप यहाँ से अगर मैं बात करूँ ना दोस्तों, तो फिर अगर आपको लेना है सोफी अल्ट्रोसो को या फिर बेला आर्मस्ट्रॉन्ग को, तो नहीं ले पाओगे। तो मैं यहाँ से अभी के लिए लेकर के चलूँगा एमी हकर को, जो कि आपके स्क्वाड में है और शायद खेलते हुए भी आपको दिखने वाली हैं। तो ये अभी के लिए हमारी टीम बन रही है दोस्तों, ठीक है। कैप्टन वाइस कैप्टन की अगर यहाँ से हम लोग डिसाइड कर लेते हैं, अगर आप चाहते हो तो एक चीज़ और कर सकते हो दोस्तों। अभी के लिए हमारी ये टीम ही रहेगी, ठीक है। और टॉस अपडेट आने के बाद मैं कुछ चेंज करता हुआ शायद आपको दिख जाऊँ, बट यहाँ से अभी के लिए मेरी ये टीम रहने वाली है। कैप्टन की पहले बात कर लेते हैं यहाँ से, तो कैप्टन मेरे कैट कैटी इब्राहिम रहने वाली हैं और वाइस कैप्टन सूजी बेट्स रहने वाली हैं। अगर फर्स्ट बैटिंग करती है यहाँ से OTAGO SPARKS WOMEN की टीम, तो शायद मैं रिवर्स में कर दूँ या फिर मैं कर दूँ सूजी बेट्स को कैप्टन और वाइस कैप्टन कैटी इब्राहिम को कर दूँ, ठीक है दोस्तों। बट मेरे ये दोनों में ही कैप्टन वाइस कैप्टन रहने वाले हैं, तो थोड़ा फोकस करके चलना, ठीक है। तो अभी के लिए हमारी टीम रेडी है। इन्वेस्टमेंट के बारे में बोलेंगे तो आप किसी मैच में आप हंड्रेड रुपीज़ लगा रहे हो तो इसमें सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट पैसा अपना इन्वेस्टमेंट कर सकते हो और तीन मेंबर वाले कॉन्टेस्ट जा करके ज्वाइन करना है। तो चलो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए ट्रिक और वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, अपना ख्याल रखें दोस्तों। जय हिंद।